द्यायंतियाम निगणाह नियतं त्रिकालं संधेति नाम परिकल्प्य गुणान भवानी बुद्धिरही बोध करणा जगताम सदात्तं श्रेश्चासि देविसततं सुफधा सुराणाउं भगवान श्री शंकराचाहर जी के द्वारा रचित एक स्तोत्र है पांडुरंगाष्टकम उसी पांडुरंगाष्टकम का पाठ हम लोग कर रहे हैं तो उसमें चवथा जो स्लोक है स्फुरत कउस्तुभालं कृतम कंठ देशे श्रिया जुष्टके यूरकम श्री निमासम शिवम शांत मीड्यम वरम लोक पालम परब्रह्म लिंगम भजे पांडुरंगम महाराष्टर में पंधरपूर जगा है वहाँ पर भगवान पांडुरंग एक इंटे के उपर दोनों पैर समान रूप से जमा करके खड़े हुए दोनों कमर पर हाथ रखे हुए भगवान का दर्शन वहाँ पर होता है तो क्यों दोनों कमर पर हाथ रखे हैं और क्यों एक इंट पर खड़े हैं ये सब चर्चा चली अब ये जो स्लोक है इसमें बताया स्पुरत कौस्तुभालंकृतम भाल देशे कंठ देशे कंठ में फड़कता हुआ कौस्तुभामनी धारण किये हुए और उसके बाद आया श्री के निवास है श्री माने लक्ष्मी तो लक्ष्मी के निवास माने लक्ष्मी के घर है वो तो लक्ष्मी का घर क्या होता है लक्ष्मी का घर तिजोरी होती है तो इसका मतलब भगवान तिजोरी है और लक्षमी जी तो लक्षमी है, यहां है, तो जैसे तििजोरी में लक्षमी रहती है, वैसे ही भगवान में लक्षमी निमास करती है, इसलिए उनका नाम श्री निमास हो गया. तो ये चर्चे चली कि श्री निमास कैसे हो सकता है श्री जो है वो तो हम लोग कमाते हैं तब आती है हमारे पास और फिर पत्याने कहां खर्च हो जाती है कई लोग तो हम लोगों से मिलते हैं यही कहते हैं कि महाराज बहुत कमाते हैं लेकिन पता नहीं कहां चला जाता है कैसे खर्च हो गया पता नहीं चलता हाथ सदा खाली का खाली ही रह रहा है कुछ गर्पा करिए तो हम लोग भगवान की तरफ उनको उनमुक करते हैं कि वही कर सकते हैं तो कहने का मतलब यह है कि कोई कहीं जाता है तो दो कारणों से जाता है जैसे जब भगवान श्री कृष्ण पांडवों के दूत बन करके दुरियोधन की सभा में गए तो दुरियोधन ने बहुत सारी बातें करी पिर कहा कि भोजन कर लो तो भगवान ने क्या कहा कि भोजन द आदमी भूखा हो, उसको भोजन की आवस्यक्ता हो, तो वो भोजन कर लेता है, जो मिले भाई, रूखा सूखा, कोई बात नहीं लाओ, जो कुछ प्राणदारन करना है, और या तो फिर इतना प्रेम हो किसी का, कि भले पेट भरा हो, फिर भी कुछ खिला दे, कि नहीं नहीं, लोग खाना ही पड़ेगा, तो प्रेम के वशिभूत हो करके कोई खा ले, इन्हीं दो परिस्तितियों में कोई भोजन करता है, है ना, तो नचप प्रिर्णय से राजन, नईवा आपत गतावयम, तो दो कारणों के कारण भोजन होता है, यहां दोनों उपस्तित नहीं है, नचप प्रिन ऐसे, तुम इतना प्यार हमसे करना ही रहे हो, कि हम तुम्हारे प्यार में भोजन कर लें, और नईवा आपत गतावयम, हमको भी भूख रूपी कोई आदत हमारे भी नहीं है, समस्य हमारी भी नहीं है, कि हमको भूख लगी यह खाना ही, इसलिए भोजन नही होगा, तो वहां से चले गए, बाद में फिर भी दूर के घर में गए, वहां प्रेम से मिला तो शाक भी खाए, ऐसा आप लोगोंने सुन रखा है, तो कोई कहीं जाता है, वो भी दो कारण से जाता है, जैसे यहां बोजन का परसंग बताया, वैसे ही आने जाने का कारण भी दो है, एक कोई बड़े प्यार से बुलाए, आदर से बुलाए, श्रद्धा से बुलाए, कि माराज पधारी है, भाईया जी आओ, बाबु जी आओ, आना ही पड़ेगा, आपको आना ही पड़ेगा, आपको आना ही पड़ेगा, बार बार आमंतृत करें, तो फिर आदमी ज जाना पड़ेगा जैसे किसी वस्तु को किसी जगह चिपका दो और उसको खींचो तो जितना खींचने में बल होगा उतना ही उस जगह को वहां चापने चिपकाया वह छोड़ने लगेगी अगर पूरा ही बल आ गया तो पूरा ही छोड़ करके आ जाएगी तो आप किसी को यह बिना काम न चलता हो तो फिर जाएगा कि भईया ठीक है अब क्या करें हमको तो जाना ही तो लक्ष्मी जी को आप अपने घर में बुला रहे हैं ये लक्ष्मी मिया मेरे घर में आ जाओ एना सब लोग दिवाली की रात को पूजा कर गे है प्रातना कर रहे है तो यह प् बुला लें या लक्षमी जी मजबूर हों तो चली आए अब सवाल यही है कि आपकी शरद्धा कितनी है अगर आपकी शरद्धा बहुत अधिक है तो लक्षमी जी आई जाएंगी अब लक्षमी जी की समझे है कि वह नढायन के साथ रहती है लोग के वह लक्षमी को बुला रहा है अब वो कहती है कि जहां नारायन रहेंगे वहां में रहूंगी तो ऐसी परिस्तिती में वो आपकी श्रद्दा के अनुसार कैसे आप आएंगी कि आप एक आंगी है और उनकी कोई मजबूरी ऐसी हो नहीं सकती कि वह आपके यहां आना पड़े उनको तो इसलिए वो नहीं आ रही है तो श्री निमास श्री निमास भगवान बन गए भगवान ने लक्षमी को बुलाया नहीं अपने पास जब समुद्र मंतन होकर के लक्षमी जी निकली तो सब लोगों ने उनकी कामना की लेकिन भगवान ने कोई कामना नहीं की लक्षमी जी स्वयम माला लेकर उनके सामने पहुँच गई और उनके गले में उन्होंने डाल दिया तो लक्षमी ने स्वयम भगवान का वरण किया है भगवान ने लक्षमी को बुलाया नहीं लेकिन फिर भी लक्ष्मी उनके पास पहुँच गई कारण क्या रहा ये कारण हम लोगों ने खोजना चाहा कि भगवान ने लक्ष्मी को कैसे आकरशित कर दिया बुलाया नहीं चाहा नहीं लेकिन लक्ष्मी चली गई तो श्री निमासम जो भगवान का विशेशन यहां पर आया उससे हम लोगों को अनमान लगा कि लक्ष्मी जी का घर है भगवान और घर में कोई बुलाने से नहीं जाता घर में तो अपने आप जाता है अबाविक प्रवृत्ती है वेक्ति कि कि किसी कारण से कहीं गया है जैसे ही खाली होगा लोट करके घर आ जाएगा लोट के बुद्धु घर को आए कहावत है न माने बुद्धु भी हो तो भी घर लोट करके आ जाता है साज प्रवृत्ती है यह तो ऐसा कुछ हो जाए कि लक्ष्मी जी अपने आप हमारे यहां चली आएं तो बताया उत्साह संपन्नम अदीर्ग सूत्रम क्रिया विधिग्यम विसनेश्व सक्तम शूरम कृतग्यम द्रिड सवुर्दम चे लक्ष्मी स्वयम याती निमास है तो लक्ष्मी उस व्यक्ति का घर में स्वयम निमास करने के लिए चली जाती है जिसमें ये गुण होते हैं कौन-कौन से उत्साह संपन्न उत्साह का मतलब होता है क्रिया कोई कार्य करने के लिए प्रसन्नता किसी काम को करना है हाँ हाँ जरूर अभी शुरू कर दे और अंतिम तक उस कार्य को पूरा करने तक मन में प्रसन्नता बनी रहे इसी बात का नाम है उत्साह तो कोई ऐसा हो उत्साही हो कोई कार्य उसके सामने आया हाँ हाँ अभी करते हैं लग जाए बाद पे ना टाले जी ना चुराए तो उसके पास लक्ष्मी आने लगेंगी आप देख लेजिए जो भी काम करने वाले लोग हैं ऐसे लोग जो उत्साह से जो भी काम सामने आता है उसको करते हैं तोड़ करके प्रसनता पूरवक तो उनकी बड़ी डिमान होती है उनकी और जो कामचोर होते हैं बहाना बनाते है आज ये समस्या है आज ये समस्या है अच्छा ऐसा करता हूं साम को करता हूं अच्छा कल करता हूं तो फिर उनसे लोगों का मन हट जाता है और उनके पास लक्ष्मी कमजोर हो जाती है जाने में इसी तरह से अधीर्घ सूत्रम सोचते रहना निर्णही न ले पाना बहुत से लोगों की ये समस्या होती है कि वो निर्णही नहीं ले पाते कि मैं क्या करूँ टालते रहते हैं तो उससे भी काम विगड़ जाता है और क्रिया विधिज्यम कोई कार्य कैसे करना है इसकी विधी नहीं जानते उनको भी सफलता नहीं मिलती व्यसनेश स्वसक्तम व्यसन बहुत सारे होते हैं उन व्यसनों में लोग लग जाते हैं और शूर साहस नहीं है करतग्य किसी ने आपके लिए कुछ किया आप उसके किये को भूल जाते हैं अब द्रड सहुर्दम गहरी मित्रता किसी से मित्रता हो गई तो उसको निभाना ये गुण है ये गुण जिसके पास होते हैं उसके पास लक्ष्मी अपने आप स्वयम याति निवास है तो रहने के लिए माने पर्मानेंट रहने के लिए उस वेक्ति के घर में लक्ष्मी चली जाती है जिसमें ये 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 गुण होते हैं इतनी बात तो हम लोगों ने विस्तार से की हमने भी सार बता दिया अब ये है प्रस्न ये है कि सबसे पहले तो आप कह रहे हैं कि ये भगवान ये श्री निमास है तो क्या भगवान में ये गुण है भगवान उत्साह संपन है दीर्गसूत्री नहीं है क्रिया विधी को जानने वाले है व्यसनों में असक्त है शूर है, कृतग्य है और मित्रता को निभाने वाले है अगर भगवान में ये गुण है तो ठीक है लक्षमी ने उनको अपना निमास बना लिया है इसलिए भगवान श्री निमास हो गए है और अगर नहीं है तो फिर ये बात हैं बेकार है तो अपने लोग देखें कि भगवान के गुण क्या है और लक्ष्मी क्यों उन्हीं के यहां रहने गई है उनकी अंदर क्या वैसे इस्ट है तो भगवान के वैसे तो बहुत गुण है अचिंत्य गुणगणई के निले भगवान को कहा जाता है अचिंत्य अनंत गुणगणई के निले भगवान का एक नाम है अचिंत्य और अनंत गुणगणई का वो निले है माने केवल लक्ष्मी के घर नहीं है वो गुणगणों के भी निले है निले माने भी घर होता है अचिन्त और अनंत गुण गणों के निले मने घर उनके अंदर भगवान के अंदर अचिन्त और अनंत गुण निवास करते हैं कहा नहीं जा सकता लेकिन फिर भी अगर कहना हो कुछ गुणों का उलेक करना हो तो वालमी की जी ने अपने रामायन में भगवान के गुण कहें हैं 60-70 गुण उन्होंने सीधे बतायें कि उस राम का हम चरीत बताने जा रहे हैं जो इन इन गुणों से युक्त है कौन कौन से गुण है नियतात्मा महा वीर्यह दितिमान धृतिमान वशी बुद्धिमान नीतिमान वाग्मी श्रीमान सत्रुनिवर हणहा विपुलांसह महा बाहुह कंबुग्रीवह महा हनुहु महोरस्कह महेश्वासह गुण जत्रुह अरिंदमहा आजानु बाहु हु सुशिराह सुललाटसु विक्रमह समस्व विभक्तांगास्निक्दवर्न प्रतापवान पीनवक्षा विशालाक्षः लक्षिमीमान सुभलक्षणह धर्मग्यह सत्यसंधस्य रजानांचहिते रतह यशश्वी ज्यानसंपन्नह सुचिह वश्यह समाधिमान प्रजापतिसमस्रीमान धातारि पुनुशूदनह रक्षिता जीव लोकस्य धर्मस्य परिरक्षिता वेद वेदांगतत्वत्क्यह तनुर्वेजे जनिष्ठितह सर्वशास्त्रार्थ तत्वग्यह श्रुमृतिमान प्रतिभानवान सर्वलोकप्रियस्साधु अदेनात्मा विचक्षनह सरवदा विगतस्सद्विह आरियह समुद्रईवसिंदुभिह आरियह सर्वसमस्चईव सदैकप्रियदर्षनह ये उन्होंने भगवान के गुण बताए वो नियतात्मा है नियतात्मा का मतलब उनका मन विचलित नहीं होता कभी यथा निर्णे कारी जैसा निर्णे कर लेते हैं फिर उसी निर्णे के आधार पर आगे बढ़ते हैं बीच में विचलित हो करके जैसे बताया ना कि प्रारव्य चोत्तम जरान परित्यन जिन्ति ये बगवान का गुण है once decided only एक बार तै कर दिया तो फिर उसको पूरा करना बीच में विचलित नहीं होते हैं महावीर यहा बहुत बड़े इब्बल वाले हैं उनके बल का कोई पार नहीं दियुतिमान माने तेजस्वी धृतिमान माने धैर्यधारण करने वाले वशी माने सबको वस्मे कर लेते हैं बुद्धिमान हैं ग्यानी हैं नीतिमान हैं नीतिग्य हैं जानते हैं वागमी माने वक्ता हैं बहुत अच्छा बोलते हैं श्री मान माने उनकी शोभा भी बहुत अच्छी है देखने में भी संदर हैं केबल बोलने में नहीं शत्र निबर हड़ा हां अपने शत्रों का पराभव कर देते हैं विपुलांसा हा उनके कंधे बड़े बड़े हैं महा बाहू भुजा लंबी है कंबुगरीबहा गला जवय वो संख की तरह से हैं महा हनु जो ठुड़ी है वो बड़ी है महो रसकह छाती बड़ी चवड़ी है महेश श्वासहा उनका जो कंधे और बाहा का जोड़ है वो भी बहुत बजबूत है बनावट उसकी जो कसावट उसकी अच्छी है अरिंदमहा अगर कोई सतुरता उनसे करता है तो उसका दमन कर देते हैं आजान बाहु जो गुटना है यहां तक उनकी बहाँ लटकी हुई है सुशिराहा सुंदरमस्तक है और उनकी जो मसल्स हैं शिराएं वो भी बहुत अच्छी है सुविक्रमहा जहाँ पराक्रम दिखाना चाहिए महीं पर पराक्रम दिखाते हैं समह, माने ना तो अधिकांग है ना तो हीनांग है किसी किसी के शरीर में कुछ अंग जादा होता है और किसी के कुछ कब होता है, ऐसा नहीं है समविफक्तांग है, कोई यंग छोटा होता है और कोई यंग जादा बड़ा होता है लेकिन भगवान के शरीर की बनावट में समभी पक्तांगा है, सभी यंग, समान शनिक धवरनहा, उनका जो रंग है, वो सुन्दर है, इसने है, पूर्णवाला है परतापवान, परतापी है, पीनवक्षा, छाती जो है वो उबरी होई है ये वीरता का लक्षण है, जो बीर होते हैं, उनकी शायती उबरी होती है विशाल आक्षः, बड़ी बड़ी आखे हैं, लक्षमी इमान, माने बहुत संपन्न है शुब लक्षण हाँ, शरीर में जो सामुद्रिक लक्षण होते हैं, सुब लक्षण ही है, अशुब कोई लक्षण ही नहीं, माने जैसे तिल है, तो यहाँ दाहिने हो तो शुब है, बाए हो तो अशुब है, ऐसा है ही नहीं, कोई तिल बाए नहीं है, जो है सो दाहिने है, इस तरह से सभी शुब लक्षन उनके शरीर में भी दिमान है। धर्म अग्या, कर्तव ये बोध पुरा है, सत्यसंदस्च, सत्यसंद है, सत्यसंद माने जो कहा सो किया। कह देने के बाद कभी उनकी बात खाली जबान खाली नहीं जाती। प्रजा नाम चहिते रतहा, सदा, उनका मूल काम क्या है? प्रजा के, माने अपने भक्तों के, शिश्यों के प्रजा के, परिपालन में, उनके हित में रत रहते हैं। यसश्वी, वो तो है ही हैं, रामनादी के बद से उनका यश कितना बढ़ गया। पिता की आग्या के पालन से उतना यश है उनका। ग्यान संपन्नहा, बहुत सांसारिक भी नहीं हैं, वो ग्यानी हैं, ब्रम ग्यानी हैं। शुचिही अंदर बाहर से पवित्र है वश्यह ये भी गुण होता है अपने पिता के अपनी माता के अपने आचारी के अपने देवता के वश में रहना तो वो वशी है वो स्वयम बस में रहते हैं सबको बस में करते हैं लेकिन स्वयम अपने उसे बड़ें के वश में रहते ह समाधिमान हर समय समाधी लगाय रहते हैं माने सोचते रहते हैं क्या सोचते हैं कि इस भक्त का कल्यान कैसे करूँ इस भक्त का कल्यान कैसे करूँ प्रजापति समहा जैसे ब्रह्मा जी निर्मान नया कर लेते हैं ऐसे राम जी भी नया निर्मान कर देते हैं रावन आतंकी पूरे जगह पूरे देश में विश्व में आतंक मशाय हुए था सब दरे हुए थे या भगवान ने बदल दिया परिद्रिश श्रीमान अईश्वरे शाली है धाता जैसे पिता पालन करता है वैसे ही पालन करने वाले है अपने सत्रों का नाशही कर देते हैं जीवों की रक्षा करते हैं धर्म की रक्षा करते हैं धर्म की रक्षा करते हैं वेद वेदांग के तत्वग्य हैं चार वेद हैं छे वेदांग हैं और धनुर वेदेचन श्रीतहा धनुर वेद उपवेद हैं माने उपवेदों में भी पारंगत हैं सर्व सास्त्रार्थ तक जितने भी शास्त्र हैं सब का तत्त जानते हैं स्मृतिमान माने स्मृति करंथों को भी जानते हैं प्रतिभानवान उनकी जो प्रतिभा है नव नवनमेश शालिनी है सर्व लोग का प्रियहा सब के प्रियह हैं वो मनों को भी उतने ही प्रिया है, सादु हूँ, सादु है वो, सादु मानों, सादुर मृद्व सभाववान, उस व्यक्ति को सादु कहा जाता है, जो बहुत मृद्व सभावका हूँ, मदुर सभावका हूँ, ऐसे ही है वो, अदीनात्मा, कभी भी उनके मन में दीनता नही आती है, अनिदब करके नहीं रहते हैं, विचक्षण हां, कारे कलने में अलोकिक उनकी प्रतिभा है, कारे कुशल है, जैसे नदियां समुद्र को हर समय भरती रहती हैं, वैसे ही बड़े-बड़े लोगों के द्वारा वो भी हर्दम भरे जाते हैं, कोई उनको कुछ दे ही र लोगों तो जैसे नदियां समुद्र को हरती हैं, वैसे बगवान हर समय भरे जाते रहते हैं, मəkeit हर समय उनकी पहां आगमन बना रहता है, आर्यह, वो आर्यह आर्य की प्रिवाशा बताई है आर्य हा सर्वपूज्य हा आर्य वो है जो आदर्णी हो सर्वसमस्चेवा सब को समान अधिकार देते हैं कि सब सरणागती के अधिकारी हैं सदै के प्रिय दर्शन है लेकिन सदै के प्रिय दर्शन है प्रिय दर्शन तो कोई भी हो सकता है तोड़ी देर में निराश हो जाएगा, भगवान ऐसे नहीं, भगवान हर समय प्रियदर्शन है, जैसे मंदिर में मूर्ती एक जैसी दिखाई देती है अर्दन, वो ऐसे नहीं दिखाई देती है, ऐसे ही भगवान थे, सदा इक प्रियदर्शन होता था, सचसर्व गुणों पेता हा, सभी गुणों, जितने भी गुण हैं, वो सब उन में हैं, कवशल्यानंद वर्दन हा, सब कुछ होते हुए भी मा के आनंद का वर्दन करने के लिए छोटा रूपी दारन करने में वो समर्थ हैं, जैसे समुद्र गंभीर है, ऐसे वो गंभीर हैं, जैसे हिमाले, अटल हो करके एक जगा खड़ा है, ऐसे उनका धैरी है, भगवान विश्नु के जैसा उनका बलपराक्रम है, और चंद्रमा जैसे प्रियदर्शन हैं, कभी क्रोध अगर कर लें, तो कालागनी के जैसे, कालागनी रुद्र जो है, वो जब प्रले का समय आता है, तब उनका स शमाही कर देते हैं, और धन देन समह त्यागे, कुबेर की तरह से वो त्याग में अपनी कुशेस्ता दिखाते हैं, और सत्य धर्म यवापरा, सत्य का पालन करना हो, तब तो समझो की धर्म ही हैं, इसलिए रामो विग्रह वान धर्मा कहा गया है, तो ये सब गुण वालमी की जी ने बताए, इनमें वो सब गुणा आ जाते हैं, जो इस स्लोक में कहे गए हैं, भगवान का उत्साह देखिए, उत्साह संपन है, जब पृत्वी काय का रूप धर करके देवताओं के साथ ब्रमा जी के पास गई है, ब्रमा जी शिव जी के पास गई है, और शिव जी उन लोगोंने सबने मिल करके प्रार्थना के, ए भगवान हमारे उपर करिपा करिए, मुनि सिद्ध सकल सुर परम भयातुर, नमत नाथ पत कंजा, मुनि सिद्ध सकल सुर, मुनि सिद्ध और देवता, सकल, इस सब क्या हैं, परम भयातुर, ए रभू इस समय हमारे मन में पर बहुत बड़ा भै उपस्तित हो गया है नमत नात पदकन्जा भैभीत हो करके हम आपके चर्णकमलों में प्रणाम कर लाए हैं हमारा यह भै दूर करिए अभी प्रार्तना ही किया तब तक क्या हो गया अकाश्वानी शनाई दे लिए जनी डरपहु मुनी सिद्ध सुरेशा तुमही लागी धरियं नरवेशा मुनी सिद्ध सुरेश माने सभी सुरेश साइद सभी देवता आप लोग बिलकुल डरिये मत आप सब के लिए मैं आवतार धारन करूँगा तुर्ण तैयार हो गया ना काम करने के लिए जो उनकी उनके मन में भय था मुनियों के मन में सिद्धों के मन में तेवताओं के मन में उस भय का हरन करने के लिए भगवान आलब से नहीं कर रहा है ततकाल कि मत डरिये हम लेंगे उता इसका मतलब क्या है उत्साह संपन्न है अगर उत्साह नहोता तो कल पे टाल देते कि ठीक है हम बिशार करेंगे आप लोगों ने अच्छा प्रार्थना की है आप बिशार कर लेते हैं फिर बताते हैं ऐसा नहीं किया उन्होंने ना तो दीरगसूतरता दिखाई और ना तो अनुत्साह दिखाया उत्साह पुर्वक उन्होंने ततकाल अन्सन चाहित और क्रिया विदिग्यम अब पहले तो उत्साह दिखा दिया कि ततकाल उनके भय को आश्वासन दे दिया फिर अधिर का सूत्रता दिखा दी कि लईहं नरवेशा निर्णे ले लिया और फिर क्रिया का क्या तरीका होगा अंसन सहीत मनुज अवतारा लईहं दिनकर वंस उदारा सूर्य वंस में मैं अपने अंसों के सहीत अवतार धारन करूँगा उनको क्रिया विधी भी आ गईगी, कैसे कैसे काम आगे बढ़ेगा है ना जानि सभे सुरभू मिसुनि बचन समेत सनेह गगन गिरा गंबी रवई हरन शोक संदेह सोक और संदेह शोक क्या है? डर है उनके सब के मन में अब संदेह क्या है? कि पता नहीं भगवान हमारी मदद करेंगे कि नहीं करेंगे चलो प्रार्थना तो करते हैं, देखो क्या पता? ये संदेह तो हरन ही शोक संदेह शोक का भी हरन हो गया, आस्वासन मिल गया तो उनके बल आ गया और संदेह भी मिट गया कि नहीं नहीं तो करी रहा है और भगवान क्रिया विधी बता दिये कि सूर्य वनस में मैं उतार लूँगा और कारण भी बता दिये कि देखिए पहले से एक व्यवस्ता है उसी का उपयोग हम करेंगे क्या है कश्यप अधिति महा तपकीना तिनका हमें पूरब बरदीना कश्यप और अधिति ने पहले बहुत बड़ी तपस्या की है मैंने उनको पहले ही बरदान दे दिया है कि आपके घर में मैं पुत्र के रूप में आविरूत होँगा इस समय वो दसरत और कश्यल्या बन करके कोशलपूरी प्रकटनर भूपा कोशलपूरी में प्रकट हुए है सूर्य वंसी तो बहुत सारे रहे होंगे लेकिन सूर्य वंसीयों में भी कहा पता भी बता दिया कोशलपूरी में और नाम भी बता दिया, दसरत और कोशल्या, और उनका पूर्व भी बता दिया माने कोई संदेह आप लोगों के मन में न रहे सब कुछ साफ साफ, क्रिया विदिग्यम बबान क्रिया विदिग्यम उत्साह संपन्न भी है अब इतना तो बता दिया और इसके बाद का भी उन्होंने सोच ही लिया है तभी तो इतना बताया और व्यसने स्वसक्तम व्यसन में भी वो असक्त है आसक्त नहीं है व्यसन क्या है? तो हम लोगों ने व्यसन के बारे में लंबी चर्चा की थी फिलाल यह है कि कामज और कोपज विसन होता है कामज माने इच्छा से और कोपज माने क्रोध से इच्छा और द्वेश क्रोध जो है द्वेश से आता है इच्छा और द्वेश से यह उत्पन होता है विसन तो कामज दोस क्या है म्रिगया दियूत स्त्री और मद्यपान ये कामजदोस है तो म्रिगया माने शिकार खेलना शिकार खेलना ये व्यसन है बहुत से लोग कुछ नहीं तो अपना ये मशली मारने जा रहा है आज कल जो सिकार नहीं कर सकते हैं कुछ काम नहीं है, तो अपना ले लिए डोरी ये और वो, अब जाके बैठे हैं। या फिर इसी तरह से, कोई अगर ऐसे नहीं कर रहा हैं, तो जाके चुगली चाटी कर रहा हैं। मानि किसी न किसी को चोट पहुंचाने के लिए बेवस्ता बना रहा है। तो ये एक बैसन है, लत है, जो लोगों को लगी हुई है। भगवान में ये नहीं है। वो मृगया के लिए आसकत नहीं हैं। शिकार खेलने के लिए राम नहीं जा रहा हैं। वो जंगल में गय हैं लेकिन शिकार खेलने नहीं जाते हैं। उनके लिए लक्षमन जी कन्द मूल फल ले आते हैं उसी का हार करते हैं जबकि उनके पास तो दनुस्ख है बान भी है और सुरिय बंसी होने के नाते अमरिगया राजपरिवार से होने से राप्त भी है लेकिन राम जी शिकार खेलने नहीं जाते हैं आप कहेंगे कि नहीं बन करके आया था, तो उसके पीछे तो दोड़े थे, उसको तो बाण मारा था, मार ही दिया था, तो राम की लत नहीं थी वो, राम का विशन नहीं था वो, वो सीता जी ने किया था, जैसे पुरंजन उपाख्यान में हम लोगों ने देखा भागवत जी में, कि पुरंजन जो तो खाता है, वो नहाती है तो नहाता है, वो सोती है तो उसी के साथ सोता है, छोड़ ही नहीं पा रहा है, लेकिन एक दिन विहाय जायाम अतदर्राम मरिगब व्यसन लालसहा, उसी प्राण से प्यारी पुरंजनी को छोड़ करके एक दिन मुरिगया के वैसन की लालसा से वो जंगल में शिकार केलने चला गया माने अत्यंत प्रिय पत्नी को भी छोड़ करके शिकार केलने गया तो शिकार के लिए उसके मन में उससे भी ज़्यादा ललक रही होगी तब ही तो गया अने था उसको छोड़के क्यों जाता है हम किसी चीज को छोड़ते हैं उससे बहतर चीज के लिए तो इसका मतलब है कि पुरंजन के मन ने ये माना कि उधर खिचाव उसके मन का ज्यादा हुगा तो वो बैसन हो गया ने लिए भगवान श्रीडाम का ऐसा नहीं हो रहा है उनके सामने स्वरण अमिर्ग घुम रहा है भगवान को कुछ परक नहीं पढ़ रहा है तब सीता जी सीता परमरुचेरमुर्ग देखा अंग अंग सुमनोहर वेखा सीता जी ने परमरुशिर मिल्क को देखा एक एक अंग बड़ा संदर दिखाई दे रहा था एक तम सोने कमरिक सोने कमरिक कभी होता ही नहीं है ये क्या है तो सीता का मना आकरशित हो गया आकरशित क्या हो गया आकरशित होना ही था क्योंकि पहले उनकी योज़ना बन चुकी थी तुम पावक महा करो निमासा जब लगी करो निशाचर नासा पहले से योजना बनी होई थी उस योजना का क्रियानमयन हो रहा है अब वो क्रियानमयन कैसे होगा कि लक्षमान जी के सामने प्रकट करना नहीं है तो लक्षमान जी के सामने सीता जी कह रही है प्रभू ये सोने का मरिग बड़ा सुन्दर है इस मरिग की अगर शाला बनाई जाए मरिग शाला तो उस पर बैठ करके जब आप पुझा पाट करेंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा एक अलग ही सुरूप निखर करके आएगा इसका बड़ करके इसकी अगर शाला ला दें मांस लादो यह नहीं कह रही है सीता जी भी एही मरिग कर अति सुन्दर शाला मरिग का बढ़ मांस के लिए नहीं किया जा रहा है इसकी चाला के लिए करने की बात कह रही है कि इसकी चाला बड़ी अच्छी है वो अगर आ जाए तो बड़ा अच्छा हो गया सत्यसंद प्रभु बदकर ये ही आनहु चर्म कहती बैदे ही बैदे ही कह रही है कि इसका चर्म ले आईए तो चर्म ले आईए का मतलब ये निशाचर है इसकी चमड़ी उधेड़ दीजिए इसको इतना मारिए आजकल की भाषा में अगर आपको समझाने की जरूरत पड़े तो आजकल यही कहते हैं कि इसको इतना करिए कि चमड़ी उधेड़ लेंगे कोई गुसा होता है किसी को कहते हैं हम इतना मारेंगे चमड़ी उधेड़ लेंगे तो वो कह रही हैं कि यह मारीज है रामन का भेजा हुआ है इसकी चमड़ी उधेड़ लेजिए महराज ताथ पर यह है उसी को दूसरी शब्दा उली में कहा जा रहा है तो भगवान ने कहा ठीक है भगवान उनके पीछे चले गए गए क्यों इसलिए नहीं गए कि उनको मृक का मांस चाहिए था या मृक की छाला चाहिए थे तब रगुपती जानत सब कारण उठे हरसी सुरकाज समारत रगुपती जो है वो सब कारण जान रहे हैं देवताओं का कारण समालने के लिए वो उठकर के कड़े हो गए चल पड़े निगमनेति सिवध्यान नपावा सो मायाम्रिग पाछे धावा जिसको वेद बरणन करते हैं जिसका नेती नेती कह देते हैं शिवध्यान लगाते हैं जिसका पार नहीं पाते हैं वो मायाम्रिग के पीछे एक नकली हिरन के पीछे नेती कार कहते हैं कि सोने का म्रिग हो सकता है कोई मगर हिरन बना दे तो हो जाएगा लेकिन उचलेगा फिरेगा थोड़े गास थोड़े चरेगा वो तो केवल खड़ा हो के दिखेगा जो बच्चा है वो कहेगा हे हाँ हिरन है लेकिन जो बड़े हैं वो समझ जाएंगे कि हिरन नहीं है ये हिरन का आकार-प्रकार है केवल तो असंभव है कि सोने का कोई हिरन हो और वो आकर के जंगल में चरना शुरू कर दे असम्भवम हे मर्विगर्से जन्द लेकिन फिर भी राम जैसे विद्वान उसमें लुब्ध हो जाते हैं ये क्या बात है तो ये बात वही है कि वो लुब्ध नहीं हुए हैं वो जान रहे हैं तर tendency कारल उठे हरसी सुरकाज समारन देवताओं का कारیا उनको करना है क्योंकि उसी के माद्यम से रावन का बद करना है तो देवताओं के कारय का समधान देवताओं की समस्या का समाधान करने के लिए भगवान श्रीराम ने जो योजना बनाई है उस योजना को जानते हुए वो हरसी उठे परसन हो करके उठे कि चलो अब ये सुरू हो रहा है उल्टी किंती सुरू हो रही तो भगवान मिर गया करने नहीं जा रहे है माने उनको मिर गया का विशन नहीं और फिर मारीच का बद उनों ने कर दिया कहते है मारीच का जो बद कर दिया तो मारीच को उससे से नहीं मारा क्यों क्योंकि मारीच भी भगवान का भक्त था जब रावन उसके पास गया कि तुम ऐसे ऐसे हमारी योजना के अनुसार स्वर्णमरिक बन करके जाओ और उनका स्रीता का अफरन हमको करना है तो मारीच को ये बात पसंद नहीं आई उसने का ये कैसे करूँ तो रावन ने तलवार निकाल ली का ठीक है मत करो हम किसी और से करवा लेंगे लेकिन हम जिससे करवाएंगे वो देखने के लिए तुम नहीं रहोगे उसने हाथ जोड़ लिया कि नहीं महाराज क्यों हाथ जोड़ लिया कि अब मृत्युता है अब जब मर नहीं है तो रावन के हाथ क्यों मरे राम के हाथ क्यों ना मरे इसलिए ये जान करके मान करके वो आया और जैसे ही भगवान ने बान मारा प्रान तजत प्रगटे सी निचु देहा हिरन का शरीर छोड़ दिया अपना शरीर प्रकट कर दिया और सुमिरे सी राम सने है समेता भगवान श्री राम का सने है समेत स्मरन करने लगा राम राम और भगवान श्री राम ने क्या किया अंतर प्रेम तासु पहिचाना मुनि दुर्लव गति दीन सुजाना भगवान ने भी उसके प्रेम के अंतर के प्रेम को समझ लिया और उसको भी जो गति रिशी मुनियों को मिलती है वो प्रदान कर दी परिणाम क्या हुआ विपुल समन असुर बरसही गावही प्रभगुन निजपद दीन असुर कहां दीन बंदू रगुनात तो दीन बंदू है असुर को भी अपनी पदवी मौक्ष की पदवी प्रदान कर दी देवताओं ने पुस्पवर्शा कि तो ये भगवान मिर गया करने शिकार खेलने नहीं गये माने उनको शिकार का कोई पैसन नहीं है इसी तरह से दियूत मने जुआ इसकी विलत हो जाती है लोगों तो भगवान को जुए की विलत नहीं है भगवान श्री राम के जीवन में कर्ष्ण के जीवन में कभी ऐसा प्रसंग आया है कि वो जुआ खेल रहे है द्यूत नहीं खेलते, जुवा नहीं खेलते श्त्री, ये भी एक लथ है लोग श्त्रियों के पीशे पागल हो जाते हैं भगवान श्त्रीराम, वो श्त्रियों के पीशे पागल नहीं सुपरनखा आई थी उनके सामने और वो प्रस्ताव दे रही थी, सुन्दर रूप धारण करके आई थी, बनावटी, मेक अगरा करके, लेकिन बगवान श्री राम ने स्विकार नहीं किया, उन्होंने कहा कि मेरा बिवा हो चुका है, अही कुमार मोर लगुआ था, कई लोग कहते हैं कि बगवान श्री राम न से ही, तो कैसे कह दिया उन्होंने जूट बोल दिया, लेकिन बिद्वान लोग कहते हैं, राम जूट बोली नहीं सकते हैं, वो कहते हैं, आही कुमार, कुछ सितान मारे थी ती कुमार हा, जो दुस्त, कुमार ने दुस्त, उसको दुस्तों को जो मारे वो, हमारे भाई जो ह वो दुस्टों को मारता है जाओ तुम भी दुस्टा हो परपती की आकांगशा कर रही हो जाओ अपना प्रसाद पाओ और फिर लशिमन अधिलाग होसो नाक कान भी नकीन ताके कर रामन कहमन वो चुनूती दिन नाक कान जो काटा वो उसको तो दंड दिया ही उसके माध्यम से रामन को चुनूती दी गई तो इधर मारीच को मार करके उधर उपर नखा के नाक कान काट करके रामन को बार-बार चुनूती दी जा रही है खरदूशन को मारा तो इस तरह से रामन को चुनूती दी जा रही थी रावन सामने आ नहीं रहा था सीता जी को अफ़रिद करके बैठा हुआ था कि इनकी तो सीता हमारे पास है ये जुकेंगे हमारे सामने वो जब सीधी लड़ाई कोई नहीं लड़ सकता तो इस तरह की शद्म लड़ाईयां लड़ता है खेर कहने का मतलब है कि कामज जो विसन है वो यही सब है दियुतम, पानम, मद्यपान है लोग शराब के नशे विसन में हो जाते हैं बगवान के बारे में ऐसा कोई उल्लेख नहीं मिलता कि बगवान कहीं शराब पी रहा है स्थ्री के बारे में भी सुपरनखा की गतिये कर दी और आप देखिए कि राम जी ने सीता का निर्वाशन कर दिया किसी कारण से लोगों ने उनको कहा कि विवाह कर लीजिए दूसरा आप तो राजा हैं राजा तो अनेक विवाह आपके पिता जी ने तिन विवाह किया था आपकी तीन माताएं थी तो आप भी विवाह कर लेजिए तो राम ने विवाह नहीं किया लोगों ने उनके उपर तरीका आजमाया कि यग्य में पत्नी के साथ बैठने का नियम है तो यग्य के लिए तो कर लीजिए कम से कम धर्म पतनी, धर्म करने के लिए तो पतनी का संग्रह कर लेजिए, भोग करने के लिए मत करिए आप अगर स्त्री को भोग नहीं करना चाहते हैं अब सीता के अलावा तो धर्म के लिए पत्नी का संग्रह कर लीजिए कम से कम आपके बगल में बैठके धर्मकारिय तो करेगी बगवान ने धर्म के लिए भी दूसरी पत्नी का संग्रह नहीं किया तो इसलिए वो व्यसनी तो बिलकुल नहीं है कृष्ण के बारे में किसाब उनके तो 16,100 वाट लेकिन उनकी जो 16,100 वाट रानिया है वो उन्होंने विवाह करके कामना से नहीं किया है परिस्तिती वस किसी का कहीं सब के अलग-अलग आता है रुकमिनी ने पत्र लिख करके भेजा कि मैं बिलकुल नहीं चाहती हूँ शिशपाल के साथ मेरा विवाह किया जा रहा है किसी तरह से मुझे बचा लीजी तो उनको बचाने के लिए उनको लिया समंतक मनी खो गई वहाँ जामवान से उनका संगर्स हुआ जामववती को उन्होंने प्रदान कर दिया उसको लेना बहुत जरूरी था क्योंकि गवाही कौन देता किसे मंतक मनी जो है इन्होंने नहीं चुराई क्योंकि बचान की उपर कलंक लगा हुआ था इसी तरह से अलग-अलग जगहों पर मृत्रबंदा, नागने जीती ऐसे ऐसे पिता ने कर लिया कि साथ बहलों को जो एक साथ नाद देगा और वो दुर्दान तो थे अब उस कन्या का विवाही नहीं हो सकता था तो वगवान ने कहा ठीक है भूमा सुर ने 16,100 कन्याओं को बंदी बना करके रखा था कि 20,000 हो जाएंगी तो एक साथ 20 रिकार्ड बनाते हुए मैं विवाह करूँगा कि 20,000 विवाही एक साथ 16,100 हो चुकी थी जहां जहां सुंदरी कन्याओं दिखती ही थी पकड़ पकड़ के मगवार लेता था और उनको डंप करता था उनको भूमा सुर को मार करके उन सब को आजाद करवाया और कहा कि आप सब अपने अपने घर चली जाएए तो उनकर्णियाओं ने कहा कि महराज इतने दिन भूमा सुर के जेल में हम रह चुके अब हम जब घर जाएंगे तो हमारे उपर कौन भरोसा करेगा कि हम पवित्र है तरह तरह की बाते होंगी पता नहीं हमारा विवा हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा कम से कम ये हमारे साथ विवाह तो करने माला था आपने हमको जेल से छुडाया हमको बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन अब हमारी क्या परिस्तिती होगी ये सोच करके भी हम बहुत दुखी हैं तो भगवान ने काचिंता मत करो अगर तुमारे साथ कोई विवाह नहीं करना चाहता तो हम करते हैं हम तुमारा पालंग करेंगी तो भगवान ने इन परिस्तितियों में उनका संग्रह किया भोग के लिए नहीं किया व्यसम ये भी बगवान में नहीं दिखाई देता है बगवान ने कभी भी श्त्री की कावना नहीं की दनुश बंग हुआ जनक जी के यहां तो महा प्रतिष्ठा दाव पर थी भूप साहसुदस एक ही बारा लगे उठावन टनकी नटारा इतने सारे राजा आये थे सीता जी के स्वयंबर में और कोई भी धनुश को उठा भी नहीं पा रहा है तोड़ना तो दो ऐसी परिस्तिती में राम जी भी उसी में गुरू जी के साथ गए थे स्वयं तो गए नहीं थे विश्वा मित्र गए थे और अपने साथ चेले के रूप में शिश्य के रूप में इन लोगों को भी ले गए थे अब ये लोग वहाँ बैठे हुए थे अब जब जनक जी ने मंच पर खड़े हो करके वासन देना सुरू कर दिया अब जनिको मा को वट मानी तब फिर किसको सहन होगा तब राम जी को उठना पड़ा यह सा मत कहो भाई वीर भीन नहीं है फिर तबी तो वहाँ पर तो आन की बात थी सीता के संग्रह की बात नहीं थी हमको सीता से विवाह करना है वहाँ तो गरिमा पर चोट हो रही थी तो उस गरिमा पर अपने सूर्य वंस की जो महिमा गरिमा है उसके संरक्षन के लिए बगवान खड़े हुए और जा करके दनुस को उन्होंने बंग कर दिया सीता से विवाह हो गया वो अलग बात लेकिन सीता से विवाह के लिए धनुस नहीं तोड़ा जैसे दूसरे राजा आये थे वैसे राम जी वहाँ पर सीता के स्वेंबर के लिए नहीं गए थे गुरू जी के साथ सेवा के लिए गए थे और हमने बता ही दिया कि सीता की निर्वासन के बाद भी कहते हैं कि सीता की निर्वासन क्यों किया तो भगवान श्री राम के बारे में आया है बसिष्ट जी के भासण में जब राम जी पिता की माता की आगया मान करके वन चले गए चितर कूट में रहने लगे तो भरत लौट करके ननियाल से आये बसिष्ट जी आये सभा भरी सब लोगी कठा हुए क्या किया जाए क्या किया जाए तो बसिष्ट जी का भासण हुआ बसिष्ट जी ने का भाई अब भरत का राजितिलक हो जाना चाहिए राम जी चले गए पिता की जैसी दसर जी की इच्छा है उसके अमसार काम हो जाना चाहिए तो उस समय बसिष्ट जी ने अपने भासन में कहा नीति पृति परमारत स्वारत कोउन राम समझान जितारत राम से बढिया ना तो कोई नीति जानता है ना तो कोई पृति जानता लोग बताते हैं कि सीता का निर्वासन बगवान ने इसलिए किया कि सीता जी के ऊपर अपवाद आ गया राज्यकाही एक वेक्ति ये कहता हुआ अप आया गया अपने घर में उसकी पत्नी कुछ दिन तक बाहर रहकर के जब घर में लवटी तो उसने उसको घर में प्रवेश करने से इंकार कर दिया और वो विचारी बाहर चबूत्रे पर बैठी रोती दी रात को राम चैंद्र जी के जो हुपिया तंतर के लोग हैं वो गूम रहे थे कि कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं हो रही है कहीं कोई चोरी के लिए तो नहीं निकला है कहीं कोई अप रात तो नहीं हो रहा है पेट्रोलिंग हो रही थी उसी पेट्रोलिंग में एक स्त्री अकेली घर के बाहर बैठी हुई दिखाई दी तो वो लोग पुलिस वाले गए उनके पास कि क्या बात है आप अकेली क्यों बैठी हुई है रात की समय में बाहर का हमारे घर का दर्वाजा अंदर से बंद है इसलिए हम बाहर बैठे है का घर का दर्वाजा अंदर से किसने बंद कर लिया आप वो जानता है अंदर वाला कि तुम बाहर हो का हाँ जी जानता है का जान करके भी अंदर से बंद कर लखा है आपको बाहर बैठने पर मजबूर कर दिया है परिस्तिती तो यही है तो खुलवाया गया दरवाजा खुलवाया है क्यों भाई आपकी पतनी बाहर बैठी है आपने अंदर से दरवाजा बंद कर लखा है ऐसा क्यों अगर बाहर ये बैठी है कई अपराद हो गया तो का उजो हो ना हो सो हो जाए मैं इसको अंदर नहीं आने दूँगा क्यों नहीं अंदर नहीं आने देंगे क्या बात है अरे कितने दिन बाहर लेकर के आई है अब हम इसके उपर हमारा वरोसा नहीं है पता नहीं कहां से क्या करके आई है हम इसको अंदर नहीं शिकार करते हम राम थोड़े है कि एक साल तक लंका में सीता रहे फिर भी उसको लेके आ जाएं अपने घर में हम नहीं है ये बात उस इस्त्री के पती ने कह दी एक व्यक्ति की बात सुनवाई होती थी आज कल सुनवाई नहीं है आज कल तो एक व्यक्ति क्या है एक लाख व्यक्ति कट्थे होके कहो तो भी सुनवाई नहीं है लोग इतना बड़ा अंदोलन एक एक साल तक चलाते हैं सड़क पर बैठे रहते हैं बरसा, गर्मी, दूख, ताप, ठंड सब सहते हैं उसके बावजुद सुनवाई नहीं होती है और केवल एक सरकार की बात नहीं है हर सरकारों में यही हाल है अंदोलन करो, तोड़ खोड़ करो तब भी कोई सुनवाई होती ही नहीं परस्तिती यह है लेकिन राम के राजी की विशेस्ता यही है अभी अपने लोग राम के राजी की विशेस्ताओं पर लंबा नहीं जा रहा है लेकिन एक व्यक्ती ने एक टिपणी की राम के पास वो टिपणी पहुंची और राम ने उस पर संग्यान लिया अब संग्यान लेकर के राम उसका निराकरण कर रहा है कि सीता जी का निर्वाशन किया कि सीता जी को लेकर के वो उस कक्ष में गए जहां पर पूरवजों की सब चित्र बीथी बनाई गई थी फिर उसके बाद कुछ वन के दृष्ष महाँ पर दृष्षाय गए थे और सीता जो है संभावना से थी गर्व उनके था जब गर्व रहता है तो उस समय दो हद होता है दो हद का मतलब है कि दो मस्तिष्क हो जाते हैं एक स्त्री का स्वयम का और एक गर्वस्त शिश्यू का तो दो तरह से सोचने लगती है, कभी ये इच्छा होती है, कभी वो इच्छा होती है, कभी वो इच्छा होती है, तो जो अच्छे लोग हैं, वो उस समय जो भी इच्छा इस्त्री के मन में होती है, उसको पूरा करना चाहते हैं, क्योंकि अगर नहीं पूरा करेंगे, तो आदा से ज्यादा छोड़िय। वह नहीं खापाएंगे, लेकिन उनको चहीए, ये भी लाओ, ये भी लाओ, घर में इतना सबसामान ला देंगे बहले उसको वड़ें पहने ना, लेकिन बाजार जाएंगे तो ये भी चहीए, ये भी चहीए, ये भी चहीए। अपनी से चीज़ें ला करके लाद लेंगे फिर कुछ दिन के बाद उब बाद होगी तो ये असंतोष की जो प्रवृत्ती है वो गर्ब से आरंब होती है गर्भिनी की इच्छाओं को अगर पूरा किया उसके मन में समाधान है असंतोष नहीं है तो बच्चा भी संतोषी होगा तो भगवान श्रीराम उनको लेकर के चितर दिखा रहे थे यह वसिष्ठ का आश्रम है यह अनसुया का आश्रम है यह त्री के हां गये थे अपने लोग ये सरभंग मुनी का है, ये सब प्रसंग दिखाया जा रहा था तो सीता जी ने कहा कि मेरा मन हो रहा है कि एक बार और जंगल में अपने लोग चलते वो जंगल के दिन भी कितने अच्छे थे जंगल के दिन इसलिए सीता जी को अच्छे लग रहे थे क्योंकि जो पत्नी है, स्त्री है वो जाकी कुछ बाद में चाहती है सबसे पहले पती का समय चाहती है कि पती ज़्यादा से ज़्यादा समय हमको प्रदान करे ये किसी भी स्त्री की इच्छा होती है जब जंगल में थे भगवान तो सीता जी को कुरा समय ही था एक बार चुनी कुसम सुहाए निजकर भूसन राम बनाए सीता ही पहिराए अतिसादर बैठे फटी कसिला पर उंदर महां काम ही नहीं था राम चंजजी फूल चुन चुन करके उसका हार बना रहे थे और सीता को पहना रहे थे बताईए ये काम था अभी ये काम सीता के लिए कितना अच्छा था कि सीता जी को राम जी का सानित्य प्राप्त हो रहा था तो उनको परसनता थी तो चौदा वर्ष तक जो राम जी बनवास हुआ उसमें सीता जी को सबसे आज़ादा प्रसनता रही कि उनको अपने पती का साथ मिला अब वहां से लटने के एक साल तक भीयोग उन्होंने साहा लंका जी में रहकर गए और लंका से जब लटने का आउसर आया तो उन्होंने सोचा फिर से अब पती का सानिते मिलेगा और राम जी आ करके राज काज में फस गए अब राज इतना बड़ा राज जिसको संचालित करना है उसके पास कितना समय होगा स्वाभाविक है कि वो समय भी निकाला जाएगा कटवती की जाएगी के रहे भाई इतना अपना प्राइवेट समय हम रख रहा है तभी समय मिलेगा नहीं तो अब वो बात थोड़े रहेगी कि फूल चुन करके ले आए और फूल का अब उसन कुदी बना के आपको पहनाए अब वो बात नहीं हो सकती तो सीता जी के मन में वो समय याद आ रहा है इसलिए कह रही है एक बार अगर और अपने लोग चलते जंगल देखते यह नहीं कह रही है कि आप भी चलिए यह कह रही है कि जंगल बहुत अच्छा लगता था एक बार और उधर जाने की इच्छा है बस भगवान ने ताड़ लिया उधर रिपोर्ट आई होई थी कि ऐसा प्रबाद सीता जी के संदर्म में चल रहा है उन्होंने कहा कि तुमारी इच्छा है जंगल लक्षमन जी के लेकर चली जाओ तो लक्षमन जी के साथ उनको बेज दिया वालमी की जी के आश्रम में कि कुछ दिन महा रहलो अब सीता तो चली गई अब सीता को जंगल थोड़े जाना था सीता को तो राम का सानिद्य चाहिए था अधिक से अधिक जिसके लिए जंगल जाने की वो बात कर रही थी और राम उनने उनकी बात को केबल पकड़ करके उनको वालमी की आश्रम लक्षमन जी के साथ विजवा दिया जिससे उनको पिड़ा हुई इसलिए जब लक्षमन जी छोड़के आने लगे तो उन्होंने का वाचिस तो या मदवचनम सराजा उस राजा को जा करके मेरी बात कह देना माने राजा की तरह निर्णाय लिया उन्होंने कि जो मैंने इच्छा की उसको उन्होंने पूरा कर दिया लेकिन मेरे मन में क्या है इसको तो उनको समझना शाहिए था और राम का उद्देश अलग था इसलिए कहते हैं राम नीति प्रीति परमारत स्वारत को न राम समझान जिथारत नीती क्या थी नीती ये थी राम की कि अगर राम जी इसका खंडन करते कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है तो जैसे ही राम जी वक्त वे देते अख़बारों में छप जाता अभी तो एक ने प्रवाद चल रहा है इनके बारे में तो चार उतर पहरी चर्चा होने लगती अब फिर जब चर्चा होने लगती तो स्त्री के चरित्र के बारे में अगर कोई चर्चा है तो कोई प्रमान तो होता नहीं है अगर किसी स्त्री के चरित्र के बारे में किसी पुरुष के चरित अगर बढ़ती तो सीता जी का जो के प्रती जो प्रबाद था वो तो एकदम पक्का ही हो जाता उसकी चर्चा तो होने लग जाती आदे लोग इधर आदे लोग उधर कुछ लोग कहते नहीं नहीं है कुछ लोग कहते नहीं है हो सकता है तब क्या होता तो सीता तो कलंक नहीं ह तो अब राम का सबसे पहला काम यह है कि सीता के कलंक को मिटाया जाए प्रमानित किया जाए कि नहीं उसके चरित्र में कोई दाग नहीं है क्योंकि सीता का यश समाप्त नहीं होना चाहिए कलंक रह नहीं जाना चाहिए तो इसलिए उन्होंने उसको बेज दिया वहां जाकर के वो वालमिकी जी के रही need वालमिकी जीने उसी समय रामायन लिखी लव को उसको पढ़ाया और लोग उसको ने आकर के राम जी की सभा में उस राम चरित को गाया रामायन को गाया और उसमें सीता जी का पराण जल चरित家 ने रूपीत हुआ तो जब वसिष्ठ जी ने, वालमी की जी ने, वालमी की बहुत बड़े रिशी थे, वालमी की जी जैसे रिशी के मुँँ से जब ये बात आई कि सीता के चरितर में कोई दाग नहीं है, तो जनता ने इसको स्विकार कर लिया, अन्य था और किसी के द्वारा ये स्विकार नही जिस जिन से सीता जी गई उसी दिन से उन्होंने अपना पलंग छोड़ दिया जमीन पर चटाई बिचा के सोने लगे और दूसरा विवाह नहीं किया यग्य कावसर आने पर भी धर्म के लिए भी पत्नी उन्होंने नहीं इस विकार की ऐसा करके उन्होंने बता दिया कि इनका मन सिर्फ सीता के लिए दड़कता है और कोई इनके मन में नहीं है तो सीता के लिए अपनी प्रीती का प्रदर्शन उन्होंने इस मात्यमचे कर दिया निर्वासन के बाद भी दूसरी पत्नी का संग्रहना करके सीता के लिए अपने प्रेम को पुष्ट कर दिया ये प्रीती परमारत क्या है परमारत ये है कि शास्त्रों में ये कहा गया है कि भाई ठीक है पुत्र संथान के लिए बंसके आगे बढ़ाने के लिए स्थ्री का संग्रह करना चाहिए उसी में लिप्त नहीं हो जाना चाहिए तो इतने दिन तक साथ रहा अब आध्यात्मिक्ता अपनाई जाए जीवन को मुचा उठाया जाए तो ये परमारत है और स्वारत स्वारत ये है कि अगर हमारे घर में दोनों बच्चे पैदा होंगे तो राज कुमार होंगे राज कुमार जो है वो राजा के घर में उतने अच्छे से तयार नहीं हो पाते इसलिए अगर रिशी मुनियों के यहां रहें तो प्रारंब से ही अनुशासन में रहेंगे और अनुशासन में जो वेक्ती रहता है वो आगे चल करके बहुत उचा उठता है इसलिए हमारे बच्चे गुरु जी के यहां ही होने चाहिए और वहीं से उनकी परवरिश होने चाहिए प्राक्रतिक परियावरण के परिवेश में तब वो उत्तम बनेंगे और वो उत्तम बनें आप समझिये कि लव कुष कुषी लव जो है ये छोटे-छोटे बच्चे थे उसी समय राम जी के अस्वमेद का गोड़ा निकला किसी की हिमत नहीं हुई पूरे विश्यों में कि राम के अस्वमेद का गोड़ा पकड़ ले पकड़ा किसने? कुषी लव ने कुषी लव ने पकड़ लिया और जो जो गया चाहे भरत गये, चाहे सत्रुण कये, चाहे लक्ष्मन गये चाहे अनुमान ही है परास्त कर दिया, सब को राम को जाना पड़ा तो कितना पराक्रम बालपन में ही उनमें आ गया आप समझे ये पराक्रम क्या आयुध्या में रह करके राजपरिवार में रह कर राजमहल में रह करके उनके अंदर आता ये वालमी की आश्रम में रह कर अनुशासन बद उनका पालन पोशन होने से आया उनको ये शक्तियां मिली तो ये स्वारत कि मेरे बच्चे अच्छे हो जाएं तो नीति प्रीति परमारत स्वारत कोउन रामसम जान ये थारत तो जो भगवान श्री राम है उनके अंदर कामज दोश, कामज विसन नहीं है इसी तरह से कोपज भी नहीं है कोई ऐसा दंड पारुषे, अर्थ पारुषे, वाक पारुषे का उदारन नहीं मिलता है कि भगवान क्रोध में कुछ करते हूँ ऐसा तो वो व्यसनेश्वसक्तम, क्रियाविदिग्यम व्यसनेश्वसक्तम, शूरम चुरता विरता के बारे में क्या कहना है राम की शुरता, खर दूसन, रामन को क्या पता चला? रामन को यही पता चला कि पहले तो धनुष बंग हुआ, उसमें भी रामन और बाना सुर गये थे, रामन बान चुवा नहीं चापा, हारे सकल भूप करी दापा रामन और बाना सुर ने तो धनुष को हाथ भी नहीं लगाया कि कहीं ऐसा न हो कि हम भी न उठा पाएं तो हमारी रही सहिजत, बदी मुठी लाक की खुल गई तो खाक की, कहीं ऐसा न हो जाए कि यहीं पर हमारा यस्ष समाप्त हो जाए, हिम्मत ही नहीं की उन्होंने, और उ यहां भी रावन जब निश्चे करने लगा, कि अब तो युद्ध और सम्भावी है, तो उसके विशार देखिए, वो कहता है कि खर दूसन मुहिसम बल बनता, तिनही को मारे भी नुफंग बनता, ये कोई सामान नहीं हो सकता, कि खर भी मेरे जैसा बलवान है, दूसन भी मेर बलवान, उन सब को मार देने वाला कोई सामान नहीं हो सकता, ये तो भगवान ही है, पिर क्या कहता है, कि लगता है कि सुर रंजन भंजन में हिभारा, जो जगदी सलीन अवतारा, तो मैं जाई बैरहटी करियां, अब प्रभु सर प्रान तजे भवतरियां, लगता है कि साक बगवान परम परमात्मा नहीं भूमी का भार उतारने के लिए, देवताओं के दुख को दूर करने के लिए उतारधारन कर लिया है, अगर ऐसा है, तब तुम मैं निश्चित रूप से इन से लड़ाई करूँगा, क्योंकि तामसतन का चुसादन नहीं, प्रीतिन पद सरो बगवान की भक्ति करना चाहूं, तो इतना मांस खा लिया है, इतना शराब पी लिया है, इतना अन्याय अत्याचार कर लिया है, कि मेरा मन तामसी हो गया है, अब तामसी मन से मैं क्या भक्ति भजन करूँगा, इसलिए भक्ति भजन तो हो नहीं सकता, तामसी आदमी यही कर चलेंगे उनके बाणों से मैं मारा जा करके परंपद को प्राप्त कर लूँगा बगवान के चरण तो मैं नहीं चू सका बगवान का हाथ मेरे सर पे आ नहीं सकता इसलिए उनका स्पर्ष तो होगा नहीं अब उनके उनका स्पर्ष किया हुआ जो बाण है कम से कम वही मुझे लग जाए तो मेरा कल्यान हो जाए साक्षात उनका सपर्ष तो हो नहीं सकता अब उनकी छूई हुई चीज को अगर हम छूले या वो आके हमको छूले तो शायद मेरा कल्यान हो जाए ये सोच करके उसने ये योजना बनाई तो कहीं न कहीं भगवान के शवर्य को वो भी समझ रहा था और कृतग्यम भगवान कृतग्य है भगवान के कृतग्यता के अनेक कहानिया है भगवान को तो जो थोड़ा सा भी उनके लिए कर देता है उसके लिए पता नहीं क्या करते है एक किनारी थोड़ी सी फाड़ करके साड़ी की और उंगली में बां दिया था हजारों साड़ी या उसके बद्रे में व्रागवान ने दे दी की नहीं दे दी दो मुठी चावल काँख्री से खिंच करके खा लिया और एक-एक चावल के बदने में एक-एका सरफी भी नहीं नहीं, जाने कितना दे दिया उनके जैसा कोई करतग्य होगा शूरम करतग्यम दिर्ड सहुर्दम चे अब उनका सहुरित, उनकी मित्रता उसके तो क्या कहना है चाहे सुदामा से कृष्ण की मित्रता देख लीजिए, निभाया उन्हों और चाहे सुगरीव और राम की मित्रता देख लीजिए सुगरीव जो है उसकी पत्नी भी छिन गई थी राजी भी छिन गया था किस किंधा पर किसी तरह से रह रहा था क्योंकि बाली वहाँ आ शुक्ता था इसलिए अब अगवान ने सुगरे उसे मितःता की मितःता करके क्या दिखाया कि बाई तुम्हारी भी पत्नी शिन गई है हमारी भी शिन गई है हम लोग एकी परिस्तिती में हैं हम लोग एक दूसरे को मदद करके एक दूसरे को उबारेंगे तुम्हारी पत्नी हम तुम्हें दिलवा देते हैं हमारी पत्नी तुम हमें दिलवा दो मदद करो यह यह करके दिखाया तो उनकी मित्रता भी दिर्ड़ सगुर्द लक्षमी स्वयम या तिनी मा सहे तो जो ऐसा होता है उसके घर में लक्षमी स्वयम जाती है तो क्यों न भगवान के घर भगवान को घर बना ले लक्षमी इसलिए लक्षमी जी ने इन गुणों के कारण भगवान को अपना घर बना रखा है अगर आप लोग भी लक्षमी जी को चाहते हैं कि आपके घर में आएं, तो ये जो भगवदी ये गुण है, इन गुणों को अपना लीजिए, उलाना नहीं पड़ेगा लक्षमी जी को, खेंच इतान के लाना नहीं पड़ेगा, लक्षमी अपने आप आपके घर में आने लगेंगी, यही बात है, इसलिए बगवान को श्र शिव शिव शम्भो शरहर महादेव, शिव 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 संभो शरहर महादेव, धर्मकी अधर्मका, प्राणियों में, इसलिए का रियान्धी, गुमात्ता की गुहत्या, जगत गुरु शंकराचारी बगवान की नमः पार्वती पताये हर हर महारे